namaskaar dosto, मैं Aryan sharma और आप लोग देख रहे हैं aryan online classes। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा जीवों में janan, janan किसे कहते हैं और janan कितने प्रकार के होते हैं। यदि आप इस वीडियो को संपूर्ण देखते हो, पूरा देखते हो, तो आप लोग को आज के बाद ना इस टॉपिक को पढ़ना नहीं जाए, पढ़ना नहीं, बिल्कुल आराम से समझ जाइएगा, कहीं कोई दिक्कतें नहीं होगा जब फिर इसको पढ़िएगा। तो चलिए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आपको बताते हैं janan किसे कहते हैं। तो सिंपल सी बात है, janan किसे कहते हैं, अपने जैसा संतान पैदा करना ही janan कहते हैं, अपने जैसा संतान पैदा करना ही janan कहते हैं। कहेंगे काहे सर जी, देखिए संतान पैदा भी करना ज़रूरी है ना जी, अपना जो है अस्तित्व बनाए रखना, अपना प्रजाति बनाए रखना। तो कहेगा निर्वंशा है, कुछ आता ही नहीं इसको, कोई वंश में है ही नहीं। इसलिए जो हम लोग को जो है वंश बढ़ाने के लिए हम लोग को शादी करना पड़ता है। जैसे कि एक एग्जाम्पल लें, हम आपको बता दें, मेरे मम्मी पापा मेरे जनक हो गए, उससे हम लोग आए और हम लोग से जो है हम शादी करेंगे तो हमारे भी बाल बच्चा होंगे, तो हम क्या करें, अपने वंश को बढ़ा रहे हैं ना। तो इसी चीज़ को हम लोग कैसी प्रक्रिया को हम लोग कहते हैं janan. तो बिल्कुल समझेंगे, आपको हम लिख के बताते हैं, आप लोग नोट कर लीजिए, या तो समझ तो रहे ही हैं। तो देखिए हम आपको बताते हैं जीवों में janan, तो लिखेंगे कैसे, तो देख लीजिए, जीवों द्वारा, जीवों द्वारा, जीवों द्वारा अपने जैसा, अपने जैसा संतति उत्पन्न करना ही janan कहलाता है, janan कहलाता है। तो आपने क्या देखा, जीवों द्वारा अपने जैसा संतति उत्पन्न करना ही janan कहलाता है। बिल्कुल इस चीज़ को आप लोग समझ गए ना, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। अब कहेंगे सर janan करना ज़रूरी है, तो हाँ जी बिल्कुल ज़रूरी है। काहे कि दो पॉइंट्स आपको इसमें लिखना है। क्या लिखना है, अपना अस्तित्व को, अपना अस्तित्व को बनाए रखने के लिए। ऐसा नहीं कि अपना अस्तित्व को छोड़ देंगे। मान लिया जब हम अभी पढ़ा रहे हैं तो हमारे बाद भी तो एक बच्चा होगा, वो भी तो कल, कल के डेट में कुछ बनना चाहेगा। इस चीज़ को बनाए रखने के लिए और अपना प्रजाति बनाए रखने के लिए। अब मान लिया जाए janan करेंगे ही नहीं तो लोग जो है एक इतने पे जाके ख़त्म हो जाएगा। हम हम शादी करना छोड़ दिए और हम लोग के जो युवा लड़का हैं जो शादी करना छोड़ देंगे तो जनसंख्या में वृद्धि होगा? अब बिल्कुल नहीं होगा वृद्धि। अब देखिए सभी चीज़ को janan करना ज़रूरी है, पेड़ पौधा को भी janan करना ज़रूरी है। यदि पेड़ पौधा janan करना बंद कर दे तो क्या होगा, वृक्ष को नजर आएगा, जो था वही रहेगा और वो ख़त्म हो जाएगा, उसका अस्तित्व तो आगे नहीं बढ़ेगा। बकरियां हैं, गाय हैं, भैंस हैं, ये सारी चीज़ janan करते हैं और janan करके अपने जैसा संतान पैदा करते हैं। यदि नहीं करेंगे तो वहीं पे ख़त्म हो जाएगा और पता चलेगा दूध दही मिलबे नहीं करता है। यदि गाय भैंस आगे नहीं बढ़ेगा दूध दही कभी मिलेगा जी। इसलिए अपना अस्तित्व बनाए रखने के लिए। और दूसरा पॉइंट्स आप लोग को लिखना है यहाँ पे, प्रजाति, प्रजाति बनाए रखने के लिए, ये बात आप लोग को समझ में आ गया बिल्कुल। तो आप लोग janan समझ गए, janan किसे कहते हैं और janan करना क्यों ज़रूरी है, ये बात आप लोग समझ गए, बिल्कुल समझ गए होंगे। तो अब हम आपको बताते हैं janan ke prakar। तो यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे टाइप ऑफ Reproduction, मतलब janan ke prakar। तो janan ke prakar होते हैं चार प्रकार। कक्षा दसवीं में होंगे तो पढ़े होंगे दो गो प्रकार, laingik janan और alaingik janan। यदि 12th में होंगे तो पढ़े होंगे चार प्रकार। तो चार प्रकार कौन कौन से होते हैं देख लिया जाए। सबसे पहला हो जाता है कायिक janan janan, और दूसरा हो जाता है laingik janan, और तीसरा हो जाता है alaingik janan, और चौथा हो जाता है अनिषेक janan, अनिषेक janan। तो फ्रेंड्स यदि पूछे कि क्या कहते हैं janan कितने प्रकार के होते हैं, तो कहेंगे चार प्रकार के होते हैं। कौन कौन? कायिक janan, laingik janan और alaingik janan और अनिषेक janan। तो बिल्कुल इस चारों के बारे में हम लोग आराम से समझेंगे, एकदम आसान तरीका, आसान भाषा से। मेरा एक ही को चीज़ रहता है कि आप लोग ना किताबी भाषा मत लिखिए, किताबी भाषा याद मत कीजिए, और कितना याद करेंगे जी, अपने भाषा में उसको बना के लिखिए ना, आराम से याद हो जाएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। तब हम लोग समझते हैं कायिक janan। और देखिए कायिक janan बिल्कुल समझना आसान, हम इसको लिख के बताएंगे ज़रूर, लेकिन पहले हम आपको समझा देते हैं। देखे होंगे गुलाब के पौधा को जो है काट के लगा दिया जाता है, लगा दिया जाता है तो वो लग जाता है। कुछ ऐसे ऐसे वृक्ष है जिसकी टहनी काट दिया जाए और ज़मीन में लगा दिया जाए तो लग जाते हैं। कुछ ऐसे पत्ते हैं जो जम पत्ते हैं वो पेड़ से गिरते हैं और गीली ज़मीन पे गिर जाए तो वहाँ पे उसका पौधा हो जाता है। बहुत सारे, तो उस, उस तरह के janan को हम लोग क्या कहेंगे, कायिक janan कहते हैं। इसमें एकल जीव होते हैं, इसमें क्या होते हैं, एकल जीव होते हैं। तो सबसे पहले हम इसको मिटा लेते हैं, उसके बाद सबसे हेडिंग देंगे क्या, कायिक janan। और कायिक janan के बारे में हम आपको बताते हैं बिल्कुल आसान भाषा में। तो फ्रेंड्स जैसा कि हम आपको बताएं कायिक janan में क्या होता है, यदि किसी गुलाब के पौधे को, कुछ ऐसे वैसे पौधे आपको मिल जाएगा जिसका यदि टहनी काट के आप ज़मीन में लगा दीजिएगा ना, उसका वृक्ष हो जाता है, ठीक है। सजवन आप लोग जानते होंगे, सजवन को काट के जो है आप गोबर वगैरह लगा के रख दीजिए। किसान के, किसान के घर से होंगे तो ये बात जानबे करते हैं, सजवन जो होता है उसको काट के लगा देते हैं तो लग ही जाता है। ठीक उसी प्रकार आलू को भी हम लोग काट के लगा देते हैं तो एक, एक आलू को दो भाग में कर दीजिएगा, ठीक है, वो दो भाग में कीजिएगा, फिर उसको ज़मीन में गाड़ दीजिएगा ना, फिर उससे आलू, बहुत सारा आलू निकल जाता है। तो उसी चीज़ को, वैसे janan को ही हम लोग बोलते हैं कायिक janan। तो इसका डिफिनीशन कैसे करेंगे तो थोड़ा देख लिया जाए। जी बीज के अलावे देखिए janan के लिए बीज लगाना पड़ता है, कुछ पेड़ पौधे ऐसे होते हैं जिसका बीज हम लोग लगाते हैं, बीज लगाते हैं तब जाके उसका पौधा होता है, ठीक है। यहाँ पे है कि कायिक janan में क्या होता है, बीज के अलावे, बीज नहीं होते, बीज के अलावे पादप के किसी भी भाग को भाग से नया जीव का उत्पन्न होना। तो कायिक का जो है कोई भी भाग, ये पेड़ पौधा है मान लिया जाए, इसका कोई भी टहनी आप काट लीजिएगा ना, ये वाला टहनी और ज़मीन में लगा दीजिएगा तो इससे जो है फूल पत्ती हर चीज़ निकलने लगता है, ये दूसरा रूप उत्पन्न हो जाता है। इसी तरह के प्रकार के janan को हम लोग क्या कहते हैं, कायिक janan कहते हैं। और इसके बाद हम आपको बताएंगे और laingik janan, ठीक है। लेकिन इसमें एक और चीज़ समझ लीजिए, कायिक अंग क्या होता है, समझिए बिल्कुल। कायिक, अब कौन कौन सा भाग काट के लगाएंगे तो वो फिर से एक नया पौधा का निर्माण होगा, ये भी तो जानना जरूरी है। कायिक अंग क्या हो गया, तना हो गया, तना जिसको हम लोग काट के लगाते हैं, टहनी जिसको बोलते हैं। अब देखिए पत्ती, कुछ पत्ती ऐसे होते हैं जिसे जो ज़मीन पे गिरती है, गीली मिट्टी पे गिरती है तो उसका नया पौधा आ जाता है, तो ये हो जाता है। तो हम यहाँ पे कलिकाएँ भी लिख देते हैं, कलिकाएँ, ठीक है। ये ऐसे कायिक अंग पूछे तो आपको बताना है तना, पत्ती, कलिकाएं। अब देखिए हम लोग बात कर लेते हैं आलू का। इससे पहले हम आप बताए होंगे आलू, आलू को जो है आपको आलू जब देखिएगा ना, इस पर नोक नोक टाइप का निकल जाता है, ज़्यादा दिन रखिएगा ना, या तो ज़मीन में गाड़ के रखिएगा या उसको ऐसे रख दिया जाए तो उसमें क्या होता है, कुछ देर के बाद जो है उसमें इस तरह के निकल जाते हैं, इसको बोलते हैं आलू की आँख, ठीक है, आलू की आँख। तो इसको यदि दो भाग में काट दिया जाए, इसको दो भाग में काट दिया जाए और ज़मीन के अंदर लगा दिया जाए तो इससे भी अधिक आलू उत्पन्न हो जाएंगे। तो ये इस, इस तरह के janan को हम लोग क्या बोलते हैं, कायिक janan बोलते हैं। कायिक janan आप लोग बिल्कुल समझ गए होंगे। तो अब हम लोग लेते हैं laingik janan को और laingik janan आपको समझाते हैं उसमें क्या होता है। तो बिल्कुल आसान तरीका से आप लोग समझिएगा। तो चलिए अब हम लोग समझते हैं laingik janan। Laingik janan में क्या होता है, बिल्कुल बात आप लोग समझिएगा। Laingik janan के लिए चाहिए नर और मादा, जैसे समझिए लड़का और लड़की। आप लोग शादी कीजिएगा, आपके पत्नी होगी और पत्नी से आप और पत्नी मिलके एक बच्चे का निर्माण कीजिएगा और बच्चे से एक परिवार का निर्माण कीजिएगा। इसे ही हम लोग कहते हैं laingik janan। तो बिल्कुल समझिए इसका डिफिनेशन कैसे करेंगे, देखिए कि लिखेंगे वह janan जिससे नर व मादा के युग्मक मिलकर अपने जैसा संतान पैदा करे, उसे ही हम लोग laingik janan कहते हैं। हाँ, एक बात और आप लोग बताइएगा कि आदमी है और कुत्ता है, कभी आदमी के कुत्ता का बच्चा होगा तो नहीं होगा, आदमी को बिल्ली का बच्चा होगा तो नहीं होगा। काहे नहीं होगा? तो काहे कि हम लोग नर हैं और नर और मादा, हम लोग मनुष्य हैं, मनुष्य का ही बच्चा पैदा होगा। ऐसा आप लोग सोचते ही होंगे कि सर कहीं इस तरह का बात आ जाए, क्या क्या कहते हैं इसको। तो चलिए बिल्कुल हम लोग समझते हैं laingik janan। देखिए laingik janan क्या होते हैं। Laingik janan के लिए चाहिए नर और मादा, नर और मादा चाहिए, उसके बाद होता है laingik janan। तो देखिए जैसे कि आप लोग इस समझ सकते हैं, लड़का और लड़की, माता और पिता, जिससे हम लोग आए। अब हम लोग शादी करेंगे, हमारी पत्नी होगी और उससे हमारा एक परिवार बनेगा, बाल बच्चे होंगे, बेटा बेटी होगा, तो उससे क्या होगा, हमारे जैसा संतान पैदा हुआ, तो उसी चीज़ को हम लोग क्या कहेंगे, laingik janan कहेंगे। बिल्कुल आप लोग इस चीज़ को समझ गए होंगे। अब देखिए अब कुछ बच्चे के मन में ये भी खोट आ रहा होगा, सर क्या मनुष्य को, क्या मनुष्य को जानवर या कुत्ता बिल्ली पैदा होगा? तो बिल्कुल ही गलत बात है, कुत्ता बिल्ली पैदा नहीं होगा, उसको मनुष्य को मनुष्य वाले ही जन्म लेगा, बेटा बेटी ही जन्म लेगा, या ना कि बिल्ली कुत्ता जन्म लेगा। इस चीज़ को आप लोग अच्छी तरह से समझिएगा, समझे। अब आ जाते हैं पेड़ पौधे पे। अब पेड़ पौधे, पेड़ पौधे ही निकलते हैं उससे। कहिएगा आम का पौधा लगाएंगे और कटहल का पौधा आएगा तो नहीं आएगा। तो बिल्कुल इस चीज़ को समझ लीजिए। देखिए laingik janan में लिखेंगे वह janan जिसमें नर व मादा के युग्मक मिलकर अपने जैसा संतान पैदा करे उसे ही हम लोग कहते हैं laingik janan. और एग्जाम का एग्जाम्पल के लिए आप लोग लिख सकते हैं यहाँ पे, जैसे में क्या लिख सकते हैं, लड़का और लड़की, जिसको आप लोग दूसरे भाषा में जानते हैं मादा और नर, नर और मादा, ये भी जानते होंगे, ठीक है। या यहाँ पे माता पिता, तो ये सब क्या करते हैं, laingik janan करते हैं। और laingik janan करने के बाद अपने जैसा संतान पैदा करते हैं और अपनी जो है वंश को आधे आगे बढ़ाते चलते हैं। तो सेम उसी प्रकार से हम लोग समझ लेते हैं alaingik janan को। तो चलिए इसको पहले हम मिटा लेते हैं, उसके बाद समझते हैं alaingik janan कहते किसको हैं। तो चलिए अब हम लोग समझ लेते हैं alaingik janan. Alaingik janan में क्या होते हैं, एक जीव होते हैं और एक जीव से ही एक नए जीव का निर्माण होते हैं। तो कैसे होते हैं और किस प्रकार से होते हैं हम आपको वो तो बताएंगे ही बताएंगे। सबसे पहले आप लोग को ये समझना है alaingik janan किसे कहते हैं और किस प्रकार से आप लोग को इसका डिफिनीशन देना है, परिभाषा देना है, परिभाषा करना है। तो alaingik janan में इसमें एकल जीव से नए जीव का निर्माण होता है, अकेले जीव से नए जीव का निर्माण होता है। तो इसमें हम आपको एग्जाम्पल बताते हैं कैसे। तो देख लीजिए, जैसे में, जैसे में लिखेंगे हाइड्रा, हाइड्रा, ठीक है, जैसे में हाइड्रा और अमीबा, हाइड्रा और अमीबा। देखिए दोनों चीज़ को अच्छी तरह से आप लोग समझिएगा। हाइड्रा का जो स्ट्रक्चर होता है कोनो स्ट्रक्चर नहीं होता है, ये अपना आकार बना लेता है। फिलहाल की बात करें तो इसका जो आकार होता है स्टार की तरह होता है, कुछ इस प्रकार से हम ड्रॉ कर देते हैं। ये जो हो गया हाइड्रा हो गया। और ये हाइड्रा जो है अपना भोजन घेर के करता है, ये कभी इधर मुंह खोल देगा, कभी इधर मुंह खोल देगा, जहाँ खाना मिला वहीं मुंह खोल देता है, ठीक है। और इसका पाचन होता है बीच में। हाइड्रा जो है अपने जैसा संतान कैसे पैदा करते हैं, तो इस बात को समझ लीजिएगा बिल्कुल ध्यान से। हाइड्रा अकेला, यहाँ पे आप लोग को दिख रहा है एक ही गो है जो स्टार टाइप का दिख रहा है। हाइड्रा जो क्या होते हैं, ये जो है टूट कर, हाइड्रा का जो जनन होता है किससे होता है, तो हाइड्रा टूट जाते हैं, दो भाग में ये टूट जाते हैं। तो दो भाग में जैसे टूटते हैं नया दो जीव का निर्माण हो जाता है। हाइड्रा जो है टूट जाते हैं और टूटने के बाद क्या करते हैं, अपने जैसा दो जीवों का निर्माण कर लेता है। तो ये तो पहले से एक था और इसका जो भाग टूटा, ऐसे कोनो भाग टूटा उससे नया जीव आ गया, तो उसी चीज़ को हम लोग कहते हैं alaingik janan. और इसमें कितना था, एकल जीव था, एक ही जीव था और जिसने संतान भी पैदा किया। अब आते हैं इसमें मुकुलन अमीबा में देख लेते हैं, ठीक है। अमीबा में जो है हम लोग कुछ इस तरह से पिक्चर बना लेते हैं, ठीक है। अब देखिए अमीबा में जो है ये देख लीजिए, अमीबा का स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार हुआ। फिर ये धीरे धीरे अपना ग्रोथ करता है, बढ़ता है और धीरे धीरे जो है इसमें कुछ इसी प्रकार से, कुछ इस प्रकार से मैं इसको ड्रॉ कर दूं, देखा जाए। ये वाला भाग देखिए, ये वाला भाग, यहाँ वाला भाग देखिए और यहाँ वाला भाग देखिए, ये वाला भाग यहीं पे था और ये वाला भाग बढ़ गया और धीरे धीरे ग्रोथ करके ये क्या हो जाता है, ये इस प्रकार से फिर हम एक जो है अमीबा का पिक्चर ड्रॉ कर लेते हैं। कुछ इस प्रकार से क्या हो जाते हैं, ये दूसरा भी बन जाता है। तो यहाँ पे ये थोड़ा सा ग्रो किया, मतलब बढ़ाव बढ़ाई हुआ इसका, इसमें बढ़ावा हुआ और ये अपना खाना पीना खाया, धीरे धीरे बढ़ा गया, इस ये बढ़ गया और बढ़ते बढ़ते इसका ये वाला भाग जो होता है मुकुलन होता है और मुकुलन जो है बढ़ के इतना बड़ा हो जाता है और ये यहाँ से टूट जाता है और ये अपना दूसरा जीव निर्माण कर लेता है। टूटा हुआ भाग में भी जीव होता है। तो ये जो है अमीबा इस तरह से जनन करता है। बिल्कुल इस चीज़ को आप लोग अच्छी तरह से समझ गए होंगे, तो कहीं कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। अब आ जाता है अनिषेक। अनिषेक जनन में क्या होते हैं ना, तो जीव जिस जिस जनन में जिस जनन में ना नर व मादा का निषेचन बिना ही नए संतान का उत्पन्न हो, उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, अनिषेक जनन कहते हैं। लेकिन ये वाला टॉपिक कुछ बड़ा है, ये वाला अनिषेक जनन वाला पहले समझिए। अनिषेक अनिषेक जनन का जो है टॉपिक ये कुछ बड़ा टॉपिक है, इसलिए इसको हम लोग दूसरे वीडियो में समझेंगे। अभी आप लोग इतना समझिए, वैसा जनन जिसमें नर और मादा का निषेचन ना हो और एक नए संतान का एक नए संतान का उत्पन्न हो, तो उसे ही हम लोग कहते हैं अनिषेक जन janan कहते हैं। बिल्कुल इस चीज़ को आप लोग समझ लिए, लेकिन हम आपको इसके बारे में पूरा डिटेल से दूसरे वीडियो में बताएंगे। आप लोग ने क्या सीखा alaingik janan में, इसमें एकल जीव से नए जीव का निर्माण होता है, ये लिखना है। और साथ ही जैसे में लिखना है हाइड्रा और अमीबा। हाइड्रा और अमीबा का जो विखंडन होता है, हाइड्रा क्या होते हैं, अपने से दो भाग टूट जाते हैं और टूट टूटा हुआ भाग एक नया संतान उत्पन्न हो जाते हैं। अमीबा में भी कुछ इस प्रकार होते हैं कि उसका मुकुलन वाला भाग जो है अधिक बढ़ जाता है और बढ़ने के बाद क्या कर्म में क्या होते हैं, वो टूट जाते हैं और वो दूसरा अमीबा का निर्माण कर लेता है। तो बिल्कुल इस चीज़ से आप लोग परिचित हो गए होंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। इतना बताने के बाद अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, और चैनल पर नए हो तो भाई चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। यदि आपके भी मन में कोई टॉपिक आ रहा है, कोई विषय वस्तु आ रहा है तो आप हमको बोलिए, कमेंट बॉक्स में जाइए, कमेंट कीजिए, हम आपके लिए एक नया वीडियो जरूर लाएंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो कैसे लगे आप कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करके बताएंगे। मिलते हैं एक नए वीडियो को लेके, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।